नमस्कार दोस्तों मैं धिलिप कुमार, दोस्तों सतर्मी BPSC का फॉर्म भरने में एडिट का ओप्सन नहीं देने और BPSC, TRE3 का जो फाइनल आंसर की आया उसमें कुछ गलतियां होने की बज़ा से हज्जारों स्टुडेंट्स परिशान हैं और BPSC को इन अभियर्चों की पर पिता का नाम हो या किसी भी तरह का सर्टिफिकेट अपडेट करने से संबंदित हो यानि कि सभी विकल को सभी सुचनाओं को एडिट करने का मौका BPSC को देना चाहिए च्योंकि अगर आप OTR की विवस्ता करते हैं तो एक बार असुधी रह गई एक बार गलती रह गई तो वो हर तरह का एडिट कर सके जितनी भी सुचनाओं आप मांग रहें फॉन भरते समय उन सभी सुचनाओं के लिए आप एडिट का मौका दीजिए किसी अभी अर्थी को डेट ब़र्थ में गलती हो गई किसी को नाम अपने नाम में ही गलती हो गई यह के स्पेलिंग एक वर अब उनका नया बन गया तो नया अप्लोड करना चाहते हैं पर्मानेंट अडेस किसी का पहले कुछ और था आप माल लिजिए कहीं और वो पर्मानेंट निवास करने लगे तो वो अपना जो बरतमान पर्मानेंट अडेस है वो देना चाहते हैं NCL हो या EWS हो EWS उस समय 69th के समय बहुत लोगों ने जो फॉन भरा तो उस समय के नुसार उन्होंने EWS सर्टिफिकर लगाया था लेकिन अभी वो सतर्मी का फॉन भरना है तो अभी के नुसार लगाना चाहते हैं और इसी तरह का और भी जो सुचनाएं हैं जैसे दिव्यांगत बरने में आप सभी तरह की सुचनाओं को कि Eleard करने का एक मौका जरूर दीजिए ताकि अभी अर्थियों को न्याइभ दर्ट已经 के और हमेशा के लिए जो सुधी हो यह हमेंशा के लिए नहुन रहें बलकि हमेशा के लिए सुधू हो जाएं सही हो जाया इसानकारी आगे कभी सुचनाओं को एडिट करने का एक मौका अवस्य दीजिए ताकि हजारों अभियर्थियों को न्याय मिल सके और साथ ही BPSC TRE 3 का जो फाइनल आंसर की जारी हुआ उसमें कई आंसर गलत दिये गए हैं कुछ कोस्टन डिलीट किये गए कुछ के आंसर गलत दिये गए हैं त पहले सही हो उसके अधार पर मुल्यांकन हो एक कोस्टन का अंसर भी अगर गलत दिया जाता है और उसके अधार पर अगर मुल्यांकन होता है उसके अधार पर मेरिट लिष्ट जारी होता है तो हजारों मेरिट वाले बाहर हो सकते हैं एक नंबर के चलते एक कोस्टन के चलत ये गलत आंसर के चलते इसलिए हम BPSC से यागरा कर रहे हैं कि BPSC TRE 3 के फाइनल आंसर की में जहां भी गलती हैं उसे सुधार किया जाए 11-12 का GS का H set में 40 नंबर कोशन UPI से सम्वंदित है उसमें बाकी के set में मौरिसस आंसर दिया गया है लेकिन H set में इन में से कोई नहीं आ अलग-अलग set है लेकिन कोशन एक ही है तो बाकी के set में मौरिसस आंसर और H set में अलग आंसर दे दिया गया है तो H set वालों के साथ तो वह न्याई हो जाएगा इसलिए हम BPSC से यागरा कर रहे हैं कि आप इन चीजों को देखिए और जहां भी गलत आंसर हो गया है उस आंस आप खूद उस question का अलग-अलग set में मौरिसस आंसर माण रहे हैं और X set में इन में से कोई नहीं मान रहे है तो आप तो खुद बता रहे हैं कि कोई तो गलती होगा दोनों तो आंसर सही नहीं हो सकता जबकि question नेख ही है और जो एक ही और सही आंसर पर copy का मुल्यांकन हो, OMR का मुल्यांकन हो, और उसके बाद merit list जारी हो, सही आंसर पर merit list जारी हो, और सतर्मी BPSC में form जो भड़ाया जा रहा है, उसमें edit का एक मौका सभी चीजों को, सभी सुचनाओं को, सभी विकल्पों को edit करने का एक मौका जरूर दिया ताकि अभी अर्थियों के साथ निया हो सके,